नाजरीन आदाब, खैर मकदम है आप सभी का एनसीईआरटी के लाइव इंटरैक्टिव सेशन में। मैं हूं आपकी मेज़बान सिमरन सिंह और आप सभी दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं ई विद्या के चैनल नंबर 10 के ज़रिए। इसके अलावा आप हमारे तमाम कार्यक्रम देख सकते हैं, हमारे साथ जुड़ भी सकते हैं और हमारे जो लाइव प्रोग्राम हैं उनके आप रिकॉर्डेड सेशंस भी देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा यूट्यूब चैनल है NCERT official. और दर्शकों, आपको बता दें कि इस आधे घंटे के लिए हम उर्दू का एक सत्र लेकर आए हैं 10वीं जमात के तलबा के लिए और आज हम एक कहानी पढ़ने वाले हैं। तो कहानी बहुत ही दिलचस्प रहने वाली है जिसका उन्वान है Bhola. तो Bhola के बारे में क्या आप जानते हैं? यदि ये कहानी अफसाना आपने पहले भी पढ़ा हुआ है तो हमें आप ज़रूर बताइएगा। इस नंबर पर कॉल करके अपने प्रश्न भी हमारे साथ साझा कीजिए। एक नंबर आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है 8800440559। इसके ज़रिए आप अपने सवालात हमारे साथ साझा कर सकते हैं। और अपने सभी दर्शकों को हम बताना चाहेंगे कि एक ईमेल आईडी भी आपकी स्क्रीन पर है, dth.class10@ciet.nic.in। इसके ज़रिए भी आप अपने सवाल, अपनी मश्क हमारे साथ साझा कर सकते हैं। तो चलिए अब आपका परिचय कराते हैं हमारे मेहमान से। चर्चा में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नगमा परवीन जी। आदाब मैम, बहुत बहुत इस्तकबाल है आपका।
आदाब। Thank you. आदाब।
और नगमा जी प्रवक्ता हैं उर्दू की, डाइट सारनाथ वाराणसी से। तो दर्शकों, आप वो तमाम माध्यम जानते हैं जिनके ज़रिए आप हमारे साथ संपर्क साध सकते हैं। तो बिना देरी करें चलिए अपने इस प्रोग्राम की यहाँ पर शुरुआत करते हैं। सीधा मैम की ओर रुख करते हैं और जानते हैं कि आज हम क्या सीखने वाले हैं।
आज हम Bhola के बारे में जानकारी हासिल करेंगे।
बिल्कुल, तो थोड़ा सा Bhola के बारे में हमें और बताइए।
हाँ प्यारे बच्चों, आप प्यार भरा आदाब। आज हम कहानी Bhola पढ़ेंगे। Bhola एक ऐस, एक ऐसा अफसाना है राजेंद्र सिंह बेदी का कि जिसमें राजेंद्र सिंह बेदी ने Bhola के ज़रिए बच्चों की नफ्सियात को ज़ाहिर किया है। बच, बच्चों की नफ्सियात को ज़ाहिर किया है और इसमें तीन किरदार हैं, दादा और उसकी बहू माया, खुद Bhola, और इसी तीनों किरदार के इर्द गिर्द जो है पूरी कहानी चलती है।
बिल्कुल।
तो बच्चों आइए हम लोग आप Bhola के का खुलासा जानें। ये भाई बहन के रिश्तों को, यानी कि राखी का त्यौहार जो आता है तो बहन खुश हो जाती है कि उसका भाई उसे रा, राखी बंधवाने के लिए आएगा और इस खुशी में वो अपने भाई को, भाई के लिए मलाई से मक्खन निकालने की कोशिश करती है और इस तरह घर में बहुत खुशी का माहौल होता है। Bhola और उसके दादा बहुत खुश होते हैं। Bhola भी बहुत खुश होता है कि मामू आने वाले हैं। इस तरह उसके मा, मामू का इंतज़ार करता है और खुशी-खुशी गाता भी है कि मामू आएँगे, मेरे लिए मिठाई लाएँगे। और माया जो है वो भी बहुत खुश होती है कि भाई मेरा आएगा। दादा इन दोनों को खुश देखकर बहुत खुश होते हैं। दादा का जो किरदार है वो एक सुलझे हुए इंसान का किरदार है जो ज़िंदगी के नसीब फराज से वाकिफ़ है। जवानी में बेटे के मरने के बाद उसकी पूरी ज़िंदगी का दारोमदार जो है भोला है और बेवा बहू को वो कहता है। इसमें ये भी दिखाया गया है कि बेवा बेवा बहू को वो ये दिखा कह रहा है कि किस तरीके से रहना चाहिए। उसे कहता है कि तुम अच्छी से रहो, बनो सवरो, अच्छी से रहो, इस तरह सादगी ज़िंदगी मत गुजारो। लेकिन जो उसकी माँ है, माया है, वो कह वो अपनी रिवायत से दूर नहीं होती। उसने भी अपने रिवायत को अपनाते हुए सादगी से ज़िंदगी गुजारती है और उसमें बहुत खुश होती रहती है। दादा दादा और पोते की मुकालमा छोटा छोटा चलता रहता है। दादा से पूछते हैं कि मुन्नी तुम्हारी क्या, मामू तुम्हारे अम्मी के क्या लगते हैं? तो वो कहता है कि मामू। तो कह रहे नहीं भाई। तो कह रहे ये कैसे हो सकता है? तो मतलब बच्चा है वही सोचता है कि मेरे मामू तो सबके मामू। अब भोला इस तरह दादा से कहता है। एक दिन रात को दादा से वो कहानी के लिए कहता है। दादा जो है कि कहते हैं कि नहीं बेटा मैं बहुत थक गया हूँ, कहानी आज नहीं सुना पाऊँगा, कल तुम्हें सुना दूँगा। तो दादा कहानी सुना, दादा कहते हैं कि कल फिर सो जाते हैं। अगले दिन जब दोपहर हो, सुबह होती है तो भोला खुशी खुशी आता है कि अब तो दादा आज कहानी सुनाएँगे। दादा से कहानी सुनने के लिए इतना बेताब होता है कि वो दादा से कहता है कि आ, कि आ, आज मुझे कहानी सुननी है आपसे। तो दादा कहते हैं कि ठीक है हम सुनाएँगे। दोपहर होती है, जल्दी जल्दी दादा से कहता है कि खाना खाने के लिए कहता है। उस वक्त वो दादाजी खाना जो है जल्दी खिलाता है और उनके बिस्तर तैयार करता है। तो बच्चों इसमें देखिए बच, किस तरीके से एक तरफ उसका मतलब है कि मुझे दादा से कहानी सुननी है और दादा को जो है कि उनका काम करना है, जल्दी जल्दी कहानी भी सुनना है। तो खाते वक्त जो है पटवारी आता है। तो पटवारी के आने की पटवारी आता है कि आज ही हम आपकी ज़मीन का जो है माप करेंगे, वरना मेरे पास टाइम नहीं है। तो भोला थोड़ा सा उदास हो जाता है कि क्या हुआ, आज दादा मुझे कहानी नहीं सुनाएँगे क्या? तो दादा से कहता है कि दादा आज मुझे कहानी सुनाइए। तो दादा कहते हैं कि नहीं, आ, कहानी वो टाल मटोल करते हैं दादा, लेकिन फिर भी वो ज़िद होता है। तो कहते हैं कि टालते हुए कहते हैं कि आ, कहानी अगर मैं दिन में सुनाऊंगा तो जो मुसाफिर है वो रास्ता भटक जाएगा। तो कहता है कि फिर भी सुनाइए। तो दादा कहते कि चलो ठीक है, पटवारी को बोल देता हूँ कि थोड़ा रुके, और वो दादा, दादा जो है भोले को कहानी सुनाते हैं।
इससे पहले कि हम उस कहानी की ओर आगे बढ़ें, तो जैसा कि आपने बताया कि भोला जो है वो बार-बार कहानी सुनने की ज़िद करता है। तो जब हम कहानियों की बात करते हैं, हमने देखा है, समझा है कि कहानियों के माध्यम से बच्चों को पैगाम भी दिए जाते हैं और कहानियाँ सुनना बच्चों को बहुत ही अच्छा लगता है। मैं चाहूँगी कि इसके बारे में भी आप थोड़ी-सी हमें जानकारी दीजिए कि जब हम कहानियों की बात करते हैं, क्या कहानी और अफ़साने एक ही होते हैं और क्या ख़ास बात होती है कहानियों में कि बच्चों को बहुत पसंद है कि हमें आप रोज़ कहानियाँ सुनाया कीजिए?
कहानी जो है, किस्सा कहानी, जैसा कि बच्चे आप लोग जानते ही होंगे कि किस्सा कहानी कदीम ज़माने से चला आ रहा है कि लोग सुनाते हैं, तब से आ रहा है। तो हमने भी सुनी है दादी से, नानी से, नाना से, नानी से, अब माँ बाप से कहानियाँ बहुत सुनी है। लेकिन वो क्या है, सुनाते हैं बच्चों को खुश करने के लिए। कोई लोरी सुनाता है, कोई कहानी सुनाता है, बच्चों जिस तरीके से बच्चे बड़े होते हैं। तो आपने भी बच्चों सुना होगा कहानी, माँ बाप से सुना है कहानी, तो आप लोगों ने कहानी सुना। कहानी सुनना अच्छा लग, अच्छा भी लगता है, हम सबको अच्छा लगता है कहानी सुनना। तो कहानी जो है कि जो आज हम कहानी आपके सामने प्रेजेंट किए हैं, बता रहे हैं राजेंद्र सिंह बेदी की भोला, ये कहानी लिखी हुई कहानी है। और लिखी हुई कहानी जो होती है उसमें क्या है, किरदार होता है, प्लॉट होता है, मरबूत एक कहानी होती है और ये अफसाना होता है जिसके जिसमें सारी चीज़ें जो अफसाने की टेक्निक है, जो अफसाने की मांग है, उसमें पूरा उतरता है।
अ, बिल्कुल और जैसे हमने आपसे पहले भी ये पूछा कि कहानी और अफ़साना क्या ये एक ही होते हैं?
हम्म।
अ, क्या ये एक दूसरे के पर्यायवाची शब्द हैं या फिर ये अलग-अलग हैं?
नहीं, दोनों एक ही है। हिंदी में हम कहानी कहते हैं और उर्दू में अफसाना। अफसाने में जो है कि कहानी जो है कि वो भी एक घटना पर आधारित होती है, एक वाक्य पे आधारित होती है वो कहानी। और अफसाना जो है वही टेक्निक की बात आ जाती है।
जी।
जैसे बच्चों को हम अपने जब भी बैठते हैं तो कोई भी कहानी गढ़ देते हैं, लेकिन जहाँ अफसाने की बात आती है तो उसमें जो है कि हम एक टेक्निक के साथ ही अफसाना अफसाना लिखते हैं।
यानी एक अलग-सा अंदाज़ होता है इसे लिखने का।
हाँ, अंदाज़े बयान उसका अलग होता है, लेकिन है दोनों एक ही चीज़, बस वो हिंदी का नाम है और उर्दू में अफसाना हम कहते हैं।
एक इसमें प्लॉट होता है, पात्र होते हैं। अ, बिल्कुल, तो अब हम उस कहानी की ओर भी रुख करते हैं जो दादाजी ने भोला को सुनाई।
हाँ, दादाजी ने, अब सुनिए आगे की कहानी सुनिए बच्चों। दादाजी ने जब कहानी सुनाई उसको शहजादा और शहजादी की, बहुत ही रोचक अंदाज में अंदाज में सुनाया कि भोला खुश हो जाएगा। लेकिन भोला बहुत अफसुर्दा था और बहुत खामोश था, लेकिन उसको खुशी नहीं हुई। उसको शाम हुई तो ऐसे ही खेलता रहा, दादा अपने मामा का इंतज़ार करता रहा। दादाजी जब शाम को वापस आए तो देखा कि भोला जो है चबूतरे में बैठ के अपने मामा का इंतज़ार कर रहा है। तो बाबा दादाजी भोला को लेके अंदर गए और उसको सुला देते हैं। खुद भी सोने की कोशिश करते हैं, आसमान में देखते रहते हैं और जैसे जैसे सितारा उनकी आंखों से मध्यम होता जाता है वो नींद की गनूदगी में आ जाते हैं, यानी सो जाते हैं।
कुछ देर के बाद जब भोला जब उठते हैं दादा तो देखते हैं कि भोला नहीं है, तो वो चिल्लाने लगते हैं। देखते हैं बत्ती भी नहीं, लालटेन भी नहीं है, तो दादाजी चिल्लाने लगते हैं कि भोला नहीं है, भोला नहीं है। तो उसकी माँ उठ जाती है और उसकी माँ जब बाहर आके चीखती चिल्लाती रोती है कि मैं भोला भोला को लेके बहुत परेशान होती है, अपने बाल नोचती है। जाहिर सी बात है माँ है, माँ का माँ का दिल तो ऐसे ही बहुत नाजुक हो, बच्चों को लेके बहुत नाजुक होता है। तो वो चीखती है, इसकी चीखें सुन के गांव के आस पड़ोस के लोग भी आ जाते हैं और बहुत ही उदास रहते हैं, उसको समझाते हैं। उसकी माँ जो है बेहोश हो जाती है। तो दादाजी देखते हैं कि माया भी बेहोश हो गई है, तो वो भी अपना हवास खोने लगते हैं। लेकिन फिर एक मिनट के बाद सोचते हैं कि अगर मैं भी अपना हवास खो बैठा तो क्या होगा। तो उसने माया को माया को समझाते हैं कि बेटा कोई बात नहीं है, बेटा अगवा करने वाले ले जाते हैं, बच्चे को मारते नहीं हैं, बल्कि पाल पाल पोस के बड़ा करके उससे कोई काम करवाते हैं, वो मिल जाएगा, आप चिंता ना करो। और गांव के लोग जो होते हैं कि भोला को खोज रपट लिखवाने के लिए गांव शहर चले जाते हैं। फिर शाम रात कुछ देर के बाद वो लोग, रात होती है, सुबह का इंतज़ार करते हैं कि अब भोला इंतज़ार करते हैं कि अब देखिए उजाले के वक्त क्या होता है। तो उतने में फिर देखते हैं कि अंदर जो है मामा जी दाखिल होते हैं और उनके साथ भोला होता है। देख के माँ देख के बहुत खुश हो जाती है, अपने भाई से कुछ नहीं पूछती है, अपने बच्चे को लेके बहुत प्यार करने लगती है। और गांव के जो लोग, औरतें रहती हैं, मर्द रहते हैं, तो उसको सब लोग मुबारकबाद देते हैं और दादा भी खुश हो जाते हैं। तब मामा जी बताते हैं कि मैं आज किसी काम की वजह से देर हो गई और देर देर होने की वजह से मैं जब रात को निकला तो रास्ता भटक गया था और रास्ते में जब दूर देखता हूँ तो भोला एक तारीकी में एक रोशनी नज़र आती है। तो मैं वहाँ जब पहुँचता हूँ तो देखता हूँ कि भोला वहाँ पे खड़ा है लालटेन लेके। तो मैंने उससे पूछा, भोला तुम यहाँ क्यों खड़े हो? तो वो कहने लगा कि दादाजी ने आज कहानी सुनाई थी और ये भी कहा था कि अगर दिन के वक्त कहानी सुनने में अगर सुनोगे तो मुसाफिर जो है अपना रास्ता भूल जाएगा। तो इस वजह से मैं मामू को लेने गया था, शायद मामू रास्ता भूल गए थे।
अ, तो कई बार ऐसा होता है ना, इस कहानी के माध्यम से भी हमें पता लगा कि अ, बच्चे भी उस ज़िम्मेदारी का भाव महसूस करते हैं। बच्चे चाहे कितने भी छोटे हों, जैसे भोला छोटा ही रहा होगा, लेकिन अ, क्योंकि उसे लगा कि शायद अ, उसके जो मामा हैं वो रास्ता ना भटक जाएँ, तो वो बेचारा अकेले ही लालटेन लेकर वहाँ पर खड़ा हुआ था।
छोटा है। हाँ,
तो ये जो ज़िम्मेदारी का बोध है, ये ये कितना ज़रूरी है बच्चों के लिए, ये इसे रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझना जीवन में।
तो ये राजेंद्र सिंह बेदी की तो यही खूबियां हैं कि वो बच्चों की नफ्सियात को कितने अच्छे से बताया है कि उसकी चंचलता को भी दिखाया है और उसकी हसासियत को, यानी कि जिम्मेदारी को भी, कि वो कहानियां सुनते सुनते कहीं ना कहीं उसके अंदर जो जिम्मेदारी है पनप रही थी। दादाजी भी कहते हैं कि ये बड़ा होके बहुत अच्छा लड़का इंसान बनेगा।
तो ये ज़िम्मेदारियों को भी बोध कराता है। जैसे जैसे बड़ा होता है तो उसकी ज़िम्मेदारियाँ भी बढ़ती हैं।
यहाँ पर जो कहानी के मुसन्निफ़ हैं आपने उनका भी ज़िक्र किया, राजेंद्र जी, उनके बारे में भी हमें और बताइए कि शख्सियत के बारे में भी और साथ ही जिस तरह के अफ़साने जो हैं, जो कहानियों की उन्होंने रचना की है, ख़ास तौर पर उर्दू में, किस तरह का पैगाम वो हमारे बच्चों को देती हैं?
हाँ। हम्म। राजेंद्र सिंह बेदी जो उर्दू का बेहतरीन अफसाना निगार हैं, उनकी पैदाइश जो है सियालकोट में हुई और उनकी इब्तिदाई तालीम उनकी इब्तिदाई तालीम भी सियालकोट में हुई। उन्होंने उर्दू के बहुत सारे अफसाने लिखे हैं, गरहन है, ये अपने दुख मुझे दे दो, लाजवंती, बहुत सारे अफसाने जो बहुत ही अच्छे माने जाते हैं, बहुत अच्छे माने, उनके अफसाने जो है बहुत अच्छे हैं। और उनके अफसानों में ख़ास कर हमें जो है पंजाब की दही ज़िंदगी का जी अक्कासी मिलती है। उन्होंने देहात के मंज़र को बड़े खूबसूरत अंदाज़ में बयान किया है राजेंद्र सिंह बेदी ने। और इस तरह उन्होंने बच्चों की नफ्सियात है और बच्चों की नफ्सियात को, औरत के बारे में बहुत सारी कहानियाँ लिखी हैं। और उनकी जितनी भी कहानियाँ होती हैं वो बहुत ही सादा और सलेस होती हैं कि जो पढ़ने वाला कारी है उसको आसानी से समझ आ सके।
जी, और जैसे कि अभी हम यहाँ पर समझ भी रहे हैं कि दस दसवीं जमात के तलबा के लिए ये कहानी जो है ये आप लेकर आई हैं नगमा जी, तो आपसे जानना चाहते हैं कि इस कहानी को पढ़ाने का कक्षा में और बेहतर ढंग कैसे हो सकता है ताकि बच्चे भी इसमें शामिल हो पाएँ, वो भी सम्मिलित हो पाएँ और वो इंटरैक्ट कर पाएँ।
हम्म।
तो क्या कोई और भी तरीका है, क्योंकि जैसा कि आपने बताया कि इस कहानी को एक मुकालमे की शक्ल दी गई है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। इसमें क्या है कि बच्चों को जो है हम हम ग्रुप, पहले तो हम क्या करेंगे कि बच्चे को कहानी यूट्यूब पे भी, ये ये कहानी यूट्यूब पे भी है, तो हम उसको कहानी को दिखा भी सकते हैं।
जी।
फिर उसके बाद हम बच्चों से कहेंगे कि तुम आप लोग अपना कैरेक्टर, क्लास के बच्चे हैं, अपना एक एक कैरेक्टर लेके आए, कैरेक्टर के माध्यम से भी, कैरेक्टर के ज़रिए भी किसी को भोला बना दिया, किसी को माया बना दिया, किसी को दादा बना दिया, तो कैरेक्टर के के ज़रिए भी हम बच्चों को इस पूरी कहानी को एक ड्रामे शक्ल में दिखा सकते हैं। बच्चे को आसानी से और अच्छी से कहानी याद हो जाएगी।
तो जब हम मुकालमे की बात करते हैं तो इसके डायलॉग्स जो हैं, वो डायलॉग्स की कितनी अहमियत होती है, किस तरह से उसे पढ़ना, क्योंकि मुझे लगता है कि जब हम एकेडमिक पर्सपेक्टिव की बात करते हैं, बच्चों का केवल अकादमिक विकास ही नहीं बल्कि उनके सर्वांगीण विकास की ओर हम रुख करते हैं, तो ऐसे में कक्षा में कहानियों को भी शामिल करना, कहानियों के साथ साथ उन्हें एक मौका देना, इसे ड्रामे की शक्ल में प्रस्तुत करना, तो ऐसे में शिक्षक की क्या अहम भूमिका हो जाती है?
हम्म। हम्म हम्म। बच्चों को आ, कहानी सुन, हमें लगता है कि बचपन से ही, जो अभी एक न्यू एजुकेशन पॉलिसी के भी तहत है कि बच्चों में, बच्चों को भाषा पे यानी ज़बान पे ज़्यादा जोर देना चाहिए। और क्लास में क्लास में पढ़ाने की जो टेक्निक है, पहले क्या था कि किताब किताब से ही हम पढ़ाते थे, पढ़ा दिया, लेकिन अभी जो टेक्निक आ रही है पढ़ाने की कि आप बच्चों को कहानी के माध्यम से पढ़ाइए, कहानी के ज़रिए बच्चों को एजुकेशन दीजिए, क्योंकि इससे क्या है कि बच्चे के जो ग्रोथ है वो तेज़ी से, सर्वांगीण विकास की बात आपने किया है तो वो तेज़ी से बढ़ता है, वो सोचने पे मजबूर होता है, एक कहानी खुद से बनाता है। हमने बच्चों को, बच्चे को कह दिया कि बेटा अच्छा आप जिस घर से आते हो रास्ते में बहुत सारे गाँव में ही है, तो आपने रास्ते में क्या-क्या चीज़ें देखी, तो आप यहाँ एक कहानी छोटी सी घटना के पे आधारित आप एक कहानी सुना सकते हो। तो इस तरीके से बच्चे कहानी सुनाते सुनाते कहानी को समझने भी लगेंगे और कहा इस तरह
समझ पाएँगे बेहतर ढंग से उसे।
बेहतर ढंग से समझ पाएंगे।
अ, बिल्कुल, यहाँ पर तो हमने एक कहानी पढ़ी या कह सकते हैं कि हमने एक अफ़साना पढ़ा, लेकिन हमने देखा है कि बच्चों की जो उर्दू की किताब है अ, जो अलग-अलग क्लासेस हैं, उसमें कई नज़्म भी शामिल हैं।
हाँ।
तो अ, कहानी, नज़्म में क्या अंतर होते हैं अ, किस तरह से ये बच्चों तक अपनी बात पहुँचाती हैं, थोड़ा-सा इसके बारे में भी हमारे दर्शकों को बताएँ।
अच्छा। जी जी बिल्कुल। कहानी जो है कि कहानी और नज़्म में जो नज़्म होती है गज़ल एक दो लाइन की होती है, आपने आप लोग जा, बच्चे जानते होंगे कि उसमें हम पूरी कहानी एक दो दो लाइन में ही बयान कर देते हैं। लेकिन
किसी मिसाल के माध्यम से आप हमें बता पाएँ तो? अ, किसी भी तरह से आप बच्चों को बताएँ।
जैसे कि एक एक शेर ले, कोई भी शेर एक ले लीजिए, दो लाइन का है।
जी।
अब उस दो लाइन में दो लाइन में ही हम दो एक दो ही शेर से हम पूरी कहानी उसमें पूरा एक निचोड़ होता है, एक पूरी मुकम्मल कहानी होती है। लेकिन जब हम नस्र की बात करेंगे, ये इसको हम नस्र कहते हैं, उसको नज़्म कहते हैं। तो नज़्म में एक लय के अंदाज में भी पढ़ा जाता है और नस्र जो है कि तहरी जैसे पैराग्राफ होता है तो उसमें कहा कहानी को हम फैला के लिखते हैं, एक एक चीज़ का जिक्र हम करते हैं। अगर मान लीजिए कि हम इसी रूम का हम जिक्र करें तो हम कहाँ चेयर है, कहाँ पे क्या है, जुजियात उसको बोलते हैं, छोटी छोटी जुजियात को भी हम बयान करते हैं।
हुँ।
अफसाने की यही खूबी है कि जब तक ये सारी चीज़ें इसमें नहीं होंगी वो अफसाना अच्छा नहीं माना जाएगा।
यानी इनकी अपनी-अपनी अ, कह सकते हैं खुसूसियात है अ, अलग-अलग स्पेशलिटीज़ हैं इनकी।
खसूसियात है, हाँ, दोनों की अलग अलग खसूसियात है कि हम गज़ल दो लाइन पढ़ के हम पूरी बात कर सकते हैं, कहानी को दो पेज में हम उसी चीज़ को तशरीह कर सकते हैं या बयान कर सकते हैं।
अ, बिल्कुल, तो यहाँ पर आपने शुरुआत में ज़बान की भी बात की, ज़बान की और जब हम अ, उर्दू ज़बान की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि बच्चे ना बहुत सी गलतियाँ करते हैं, ख़ास तौर पर तलफ़्फ़ुज़ में गलतियाँ करते हैं।
जी। जी जी जी।
अ, कि यानी वो ग गमले वाला और गम वाला ग, उन दोनों में फ़र्क होता है और उसे प्रोनाउंस करना थोड़ा-सा कई बार बच्चों के लिए मुश्किल भी हो जाता है।
ग, हाँ। <laughs> जी जी जी।
तो ऐसे में ज़बान को बेहतर बनाने के लिए क्या कर सकते हैं हम?
ज़बान को बेहतर बनाने के लिए उसको रेगुलर पढ़ना चाहिए, उर्दू की किताबें पढ़नी चाहिए और बुलंद आवाज़ में पढ़नी चाहिए।
हुँ।
जब तक कि हम बुलंद आवाज़ में नहीं पढ़ेंगे, हमारा जो कहाँ से वो वर्ड निकल रहा है, मखारिज बोलते हैं, मखरज बोलते हैं कि वो वर्ड कहाँ से निकल रहा है, वो हरूफ जो है कहाँ से निकल रहा है। तो जैसे कि हम बचपन में ही बचपन में जैसे हम स्कूल पे जाते हैं तो वहाँ स्कूल विजिट करते हैं तो वहाँ पे देखते हैं कि बच्चे जो है तलफ़्फ़ुज़ नहीं सही कर पाते हैं।
जी।
तो हम टी, टीचर्स जो है, टीचर्स का रोल अदा होता है, क्योंकि बच्चा जो छोटा होता है तो उसको आप जैसे बोलेंगी बच्चा वैसे ही प्रोनाउंस करेगा, आपको फॉलो करता है कि आपने क्या बोला, हमको वहाँ कुछ नहीं बताना, हमें सही बोलना है।
जब तक कि टीचर सही नहीं बोलेगा, बच्चा सही नहीं बोलेगा। तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी प्रैक्टिस पे है। जितनी प्रैक्टिस बच्चा करेगा, स्टूडेंट जितनी प्रैक्टिस करेंगे, उतना अच्छा तलफ़्फ़ुज़ उनका होगा। और जहाँ से जो जैसा काफ है, गैन है, ये सारे अल्फाज हरूफ जो है अच्छी से अदा कर पाएँगे।
और कई बार हमने ये भी देखा है, कहानियों की हम बात करते हैं, बच्चों के पाठ्यक्रम में अलग-अलग सामग्रियाँ होती हैं अ, तो कहा कुछ और जैसे शब्दों की बात करें तो शब्दों में तो कुछ और कहा जाता है, लेकिन उसका मरकज़ी ख़याल जो होता है, वो थोड़ा-सा अलग होता है।
हम्म।
अ, यानी कह सकते हैं कि जो डायरेक्ट लाइन्स हैं शायद उनसे बच्चों को ऐसा लगे कि केवल लफ्ज़ी मानी ही नहीं है, बल्कि इसके अलावा भी कुछ है।
कहानी के।
अ, बिल्कुल।
हाँ कहानी कहानी जो भी कहानी लिखती है लिखी जाती है, वो समाज का अक्कास होती है।
हुँ।
जैसे समाज में जो जो चीज़ गुजरता है, हर दौर में आपने हर दौर में देखा है कि जो कहानी होती है वो उस समाज का अक्कास होती है। जितनी भी हम कहानी, ये उस दौर की कहानी होगी, आप प्रेमचंद के अफसाने को पढ़िए तो उनके यहाँ भी जो है कि दही ज़िंदगी का ही पसमानदा किरदार को उन्होंने उजागर किया है तो हर दौर के एक अपनी कहानी होती है तो वो कहानी उस दौर में लिखते हैं।
अ, बिल्कुल, तो कहानी के दौर की आप बात हुँ।
कहानी की हर हाँ कहानी जो है कि हर, हर की सबक छिपा होता है, चाहे कोई जो भी सबक हो वो मिलता है। इसमें जो है भोले के ज़रिए बच्चों की नफ्सियात को दिखाया गया है और भा, भाई बहन के रिश्तों को दिखाया गया है और ससुराली रिश्ते को भी बहुत अच्छा दिखाया गया है कि ससुर इतना आ, मतलब ससुर इत, आ, बहुत अच्छा दिखाया गया कि वो सुलझा हुआ है और बेवा होके भी वो अपने ससुराल वालों के साथ है।
अ, बिल्कुल और बच्चों के लिए मुझे लगता है कि ये अ, आम जीवन जो है, वो समझना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ऐसी बहुत सी अ, कहानियाँ हैं जैसे अफ़साने हैं, हम परियों की बात करते हैं वो अ, समहाउ अ, मतलब शायद बच्चों उनसे इतना रिलेट नहीं कर पाते जितना वो इस तरह की कहानियों से वो रि रिलेट कर पाते हैं।
हम्म। जी जी। रिलेट वो अब परियों की कहानी जो होती है तो वो बच्चा तो परियों के साथ खेलता नहीं है।
हुँ।
और जो कहानी की बात जब हम करते हैं तो बच्चा जो है अपने अतराफ में, अपने आसपास में ये चीज़ें देखता है और महसूस करता है। और घर में जब दादी नानी कहानी सुनाती हैं तो कोई ना कोई चीज़ वो हकीकत पर मबनी होती है, कहीं ना कहीं तखय्युल भी होता है, हकीकत भी होती है, ख़यालात में भी रहती है कुछ चीज़ें।
बिल्कुल।
अब एक कोई भी एक हकीकत को लेके अब जब हम कहानी लिखेंगे तो उसमें कहीं ना कहीं तो तखय्युल आएगा ही आएगा, कुछ चीज़ें शामिल होंगी कहानी कहानी जैसे कहते हैं कि कहानी को रोचक बनाना है तो कुछ बातें ऐसे आती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो हकीकत पे मबनी ही होती हैं कहानियाँ।
बिल्कुल। जी, और जैसे 10वीं जमात के तलबा भी हमारे साथ जुड़े हैं, तो मुझे लगता है कहानियों की हम बात करते हैं और जब हम भी स्कूल में थे अ, विद्यालय में थे, तो हम भी अपने स्तर पे कोशिश किया करते थे कि हम भी कोई कहानी बनाएँ। हो सकता है वो कहानी शायद इतनी बेहतरीन ना बने कि वो छपने लायक ना हो, लेकिन कोशिश बच्चे कर सकते हैं।
जी।
आप इसके बारे में कुछ कहना चाहें?
नहीं जब भी बच्चे कहानी लिखें, बच्चों को कहानी लिखने दीजिए। और हम टीचर का ये है कि जब कहानी बच्चा आपके सामने ले आए तो उसको फ़ौरन काटना नहीं चाहिए, बच्चों को वापस कर देना चाहिए, बेटा एक बार और पढ़ लो, आप यहाँ पे ऐसे कर सकते हो।
जी।
क्योंकि काटने से क्या होता है, बच्चा बैक हो जाता है कि टीचर ने जब काट दिया है तो सही है।
जी।
ज़रूरी नहीं है कि सबको कहानी लिखना, कहानी लिखना एक कह दे, कह सकते हैं कि खुदादाद सलाहियत होती है या फिर एक कला है, वो कला सब में नहीं होती है, सब में छिपी होती है, कुछ सबके सब में छिपी होती है, लेकिन किसकी निकल जाए।
एक कला है।
कहानी लिखने का एक हुनर है, होना चाहिए। तो पहले तो जाहिर सी बात है कि कोई चीज़ अचानक से नहीं होती है, सीखते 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 आप जितने भी हम राइटर्स को पढ़ते हैं तो ये नहीं है कि वो अचानक से कहानी लिखना शुरू कर दिया, कोई चीज़ उनको हिट की है तब वो कहानी लिखना शुरू करते हैं।
अ, बिल्कुल और मुझे लगता है कि अगर आप में ऐसा कोई हुनर भी है तो आप इसे निखार सकते हैं।
जी जी।
अ, निरंतर अभ्यास के माध्यम से अलग-अलग अफ़साने पढ़ के और बहुत ही ऐसे महान इतिहासकार भी हुए हैं, बहुत ही साहित्यकार भी हुए हैं, अफ़साना निगार हुए हैं, जिन्हें पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और जब हम शब्दों की बात करते हैं तो वोकैब्युलरी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है।
हाँ। जी जी।
तो हमारे पास अ, समय बहुत कम बचा है, अंत में जाते-जाते आपकी ओर से एक संदेश, एक पैगाम हमारे सभी तलबा को।
हम हमारी तरफ से ये पैगाम है कि ज़्यादा से ज़्यादा मुताला करना चाहिए। जितना हम मुताला करेंगे, हम जिस चीज़ को चाहें हासिल कर सकते हैं। कुछ तजर्बात भी होते हैं और किताब, जब हम किताब पढ़ते हैं तो उसमें अच्छी अच्छी बातें होती हैं और उससे हमको सीखने को बहुत बहुत मिलता है। हमको हर जगह सीखने को मिलता है, चाहे वो घर हो, चाहे घर से बाहर हो, आ, समाज हो, हर जगह हमें अपने आप को मुतहर्रिक रखना चाहिए और ज़िंदगी में इस इस तरह सीखते हुए हमें आगे बढ़ना चाहिए।
बिल्कुल, आपने बहुत ही सही फ़रमाया कि सीख जो है वो हर जगह उपलब्ध है। चाहे कक्षा के अंदर बात करें, चाहे कक्षा के बाहर बात करें, हर व्यक्ति से सीखा जा सकता है, हर कहानी से कुछ ना कुछ सीखा जा सकता है। अ, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
शुक्रिया।
इतनी अ, खूबसूरती से आपने ये जो कहानी है इसकी यहाँ पर व्याख्या की है हमारे लिए, बहुत-बहुत धन्यवाद।
थैंक यू, शुक्रिया।
अ, जितने भी दर्शक हमारे साथ जुड़े हुए थे अ, उर्दू के 10वीं जमात के तलबा ख़ास तौर पर, आप सबका बहुत-बहुत शुक्रिया। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये सबक आपको बहुत पसंद आया होगा। ये जो अफ़साना अ, हमने यहाँ पर पढ़ा है, जितना ये मुझे लगता है कि अ, जिस तरह से अ, आपकी कक्षा में लिखा गया है, जिस तरह से आपकी किताबों में इसे शामिल किया गया है, उतना ही शायद ये पढ़ने के बाद आपके दिल के भी करीब हो जाए। और दर्शकों, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। कुछ ही समय में हम फिर से हाजिर होंगे, हम लेकर आएंगे सोशल साइंस यानी सामाजिक विज्ञान का एक सत्र आप सभी के लिए, जिसमें हम फिज़िकल एजुकेशन के बारे में थोड़ी सी और जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। और नौवीं जमात के तलबा हमारे साथ आप बने रहिए और आप सब देखते रहिए ई विद्या चैनल्स। कुछ ही क्षणों में हम फिर से हाजिर होंगे। फ़िलहाल हमें दीजिए इजाज़त। आदाब।